Welcome to GSC ACADEMY, मैं गणेश कुमार। संस्कृत का क्लास का मैंने पहला वीडियो अपलोड कर दिया हूँ यूट्यूब पर, और ये दूसरा वीडियो है। संस्कृत में हमने निबंध का जो सात नंबर का, पूरे कितना नंबर का क्लास आता है, सात नंबर का, सात अंक स्तरीय, कितना अंक का, सात अंक स्तरीय, जिसका क्वेश्चन चल रहा। हमने पहला वीडियो होली पर डाला हूँ, जो अपना GSC ACADEMY link पर देख करके अपना देख करके समझ लेंगे। आज हमने दूसरा वीडियो संस्कृत का डाल रहा है, ठीक है। संस्कृत में आपका दीप-, दूसरा वीडियो जो है आपका दीपावली पर, क्या चीज़ पर है, दीपावली। दीपावली सबको जानते भी होंगे, दीपावली क्या होता है, दीपावली में क्या करते हैं क्या नहीं करते, ठीक है। तो चलते हैं, दीपावली त्यौहार है, दीपावली क्या त्यौहार पर लेकर अभी चल रहे हैं, ठीक है। इससे पहले हमने पहला वीडियो में क्या डाला था, होली पर, ठीक है। दीपावली में भी जस्ट आपको यदि पहला वीडियो हमारा देखे होंगे तो दूसरा वीडियो आपको देखना बहुत ही आसान लगेगा, बहुत ही आसान, यदि आपने पहला वीडियो को देखा हो तो, ठीक है। जो नहीं देखे हो बच्चे लोग वो पहला वीडियो जरूर देख लेंगे, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपको इससे पता चलते रहेगा कि संस्कृत का सर अगला वीडियो कब डाले हैं, कब डालने वाले हैं, उससे आपको पता चलते जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं वीडियो के आगे के क्लास में, ठीक है। दीपावली क्या है पहला क्लास, दीपावली। दीपावली में आपका क्या है, अस्माकम देशे अनेकानि उत्सवा भवन्ति। जो बच्चे लोग पहला वीडियो देखे हो तो उनको काफ़ी अच्छा से समझ में आ रहा होगा, ऐसा नहीं कि नहीं, ठीक है। तो बाबू इसका हम अर्थ, इसका हिंदी समझा दिया जाएगा, और वीडियो को रोक रोक करके आपने इस हिंदी को नोट्स कर लेंगे, ताकि यह अनुवाद में आपको काम आएगा। क्या चीज़ में काम आएगा, अनुवाद में काम आएगा। और इसको सर, और हिंदी क्यों बता रहे हैं सर, हिंदी अनुवाद में काम आएगा, साथ ही साथ आप इसको याद कर लिए संस्कृत में कि कैसे निबंध लिखा जाता है। तो इस तरीके से जो ड्राइव से लिखा हुआ है बोर्ड पर, उसी तरीके से आप ड्राइव कर देते हैं, कॉपी पर छाप देते हैं, तो आपको नंबर पूरे सात नंबर मिलेंगे। तो चलते हैं आगे। अस्माकं देशे अनेकानि उत्सव भवन्ति। तो अस्माकं का मतलब हमने पहला क्लास में बताया था क्या चीज़, हमारे, क्या बताया था, हमारे देश में अनेकानि मतलब अनेक, उत्सव भवन्ति यानी होते हैं। तो हमारे देश में अनेक उत्सव होते हैं, हमारे देश में अनेक उत्सव होते हैं। इसके बाद तेषु दीपावली सर्वोत्तम पर्व अस्ति। तेषु के मतलब होता है जिसमें, दीपावली सर्वोत्तम पर्व है, जिसमें दीपावली सर्वोत्तम पर्व है। पर्व मतलब त्योहार भी होता है, त्योहार है। तीसरा लाइन चलते हैं। ईदम, ईदम का मतलब बताऊंगा हमने पहला वीडियो में, फिर से आज बता दे रहा हूँ। ईदम का मतलब होता है यह, ईदम का मतलब यह। खुशी नाम, खुशी नाम मतलब खुशी, खुशी जाहिर करना। तो यह खुशियों का पर्व है, यह खुशियों का पर्व है। अगला सेंटेंस की ओर आते हैं। ईदम, ईदम का मतलब अभी बताया ऊपर में वीडियो में क्या, यह त्योहार रात में, निशा मतलब होता है रात में, में पर बालक शब्द में हम आगे का वीडियो में डाला जाएगा, बताया जाएगा पूरा डिटेल्स में। यह त्यौहार रात में मनियते मतलब होता है, बताए थे पिछला क्लास में वीडियो में, आज फिर से बता देता हूँ बच्चों लोगों को। मनाया जाता है मतलब मनियते, मनाया जाता है का मतलब होता है मनियते। चलिए, तो यह त्यौहार रात में मनाया जाता है। चलिए दीपावली हिंदू नाम प्रमुख संति, यानी दीपावली हिंदुओं का प्रमुख है। दीपावली हिंदुओं का क्या है? प्रमुख है। प्रमुख मतलब कुछ प्रमुख त्यौहार है। प्रमुख है मतलब क्या? प्रमुख त्यौहार है। दीपावली हिंदू नाम प्रमुख संति, प्रमुख है मतलब दीपावली जो हिंदू का जो त्यौहार है जो प्रमुख है। चलिए आगे की ओर चलते। ईदम पर्व कार्तिक मासे मन्यते। मन्यते का अर्थ अभी ऊपर में बताएं बच्चों लोग। तो ईदम का मतलब क्या होता है? यह पर्व का मतलब त्यौहार। यह त्यौहार कार्तिक, कार्तिक महीना जानते हैं ना, आश्विन कार्तिक चैत वैशाख जो हिंदी भाषा में बोला जाता है, तो यह त्यौहार कार्तिक माह में मनाया जाता है। और लास्ट में बाबू ये लास्ट का जो वीडियो है, लास्ट का लाइन जो है ये संस्कृत का, ये आपका हर वर्ड में हर निबंध में काम आएगा। तो दीपावली पर्व मुझे अच्छा लगता है, इससे पहले वीडियो में हमने डाला था होली त्यौहार मुझे अच्छा लगता है, आज हमने दीपावली पर लिखा है इसलिए दीपावली पर्व मुझे अच्छा लगता है। ये आपका हर एक आपका त्यौहार वाला जो क्वेश्चंस होगा उसमें आपका हर एक वीडियो में आएगा। तो यहाँ तक आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ सभी बच्चे लोग को समझ में आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका हर एक वीडियो को संस्कृत के रूप में क्लास में डाला जाएगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको आप लोग जितना ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे लोग इस वीडियो को देखें और शेयर करना ना भूलें। शेयर करने से क्या होगा, आपके दोस्त लोग को भी फ़ायदा हो जाएगा इस वीडियो से। इस वीडियो के यदि आपके दोस्त लोग भी देखें तो आपका भी नाम होगा, शायद इसके बाद सर का भी इस वीडियो का फ़ायदा होगा कि आप बहुत सारे बच्चे लोग देख सकें। जो बच्चे लोग हमारे पास क्लास आ करके करने में संभव या सक्षम नहीं है तो आप यूट्यूब पर भी क्लास को कर सकते हैं, बिल्कुल पूरा का पूरा क्लास डिटेल्स के रूप में समझाया जाएगा। तो इस तरीके से आपका आज का वीडियो समाप्त है। बहुत ही बहुत धन्यवाद दोस्तों।